ये मैंने नरम भुट्टे दूध वाले लिए हैं और इसे हम पीलर से इस तरह से हल्के हाथ से कट कर लेंगे और जो बाकी बचा हुआ इसमें गर है वो इस तरह से थाली से घिस कर निकाल देंगे। और आपको ध्यान रखना है कि इसके छिलके इसमें नहीं आना चाहिए। अब कुकर में तेल डालेंगे और तेल जैसे ही गर्म होगा इसमें राई, जीरा, हरी मिर्ची और सारे मसाले डाल देंगे। इसमें कुछ स्पेशल मसाले नहीं डालते हैं, सारे जो हम सिंपल सब्जियों में डालते हैं वही डालते हैं। और शक्कर इसमें ऑप्शनल है, अगर आप नहीं डालना चाहते तो स्किप कर सकते हैं। अब इसमें एक गिलास के करीब पानी डालेंगे, साथ ही इसमें भुट्टे का पल्प और बारीक कटी हुई तरोई डाल देंगे। इसमें एक गिलास पानी और डाल देंगे और पाँच इसमें सीटी ले लेंगे। एक बार आप दाने चेक कर लें, एकदम ये सॉफ्ट हो जाना चाहिए। और लास्ट में इसमें हरा धनिया डालेंगे। भुट्टे तरोई की सब्ज़ी बहुत टेस्टी लगती है, आप एक बार ज़रूर ट्राई करें।